बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं polity की इस वीडियो श्रृंखला में। आज साथियों हम भारतीय राज व्यवस्था से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। इससे पहले साथियों आज हम सत्रह सौ चौरासी का जो पिट्स इण्डिया एक्ट पढ़ने वाले हैं। इससे पहले आशा करता हूं साथियों हमने जो polity की श्रृंखला प्रारंभ की है, इसके पहले के जितने भी वीडियो है मुझे उम्मीद है कि आपने देखे होंगे। अगर नहीं देखे हैं तो साथियों उनको ज़रूर देख लेना, क्योंकि साथियों Indian Polity आप किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो तो वहाँ पर अगर भारतीय संविधान, Indian Polity से संबंधित कोई भी क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। अब साथियों यहाँ पर सबसे पहले आपको मैं बताना चाहता हूँ कि ये जितनी भी पुस्तक दिखाई दे रही है आपको, इनमें से अगर किसी भी पुस्तक का पीडीएफ आपको चाहिए तो आप हमारे प्लेलिस्ट को जरूर विजिट कीजिए, क्योंकि वहाँ पर हमने क्या कर रखा है, प्रत्येक पुस्तक के बारे में संपूर्ण जानकारी दे रखी है कि किस पुस्तक में कौन सा टॉपिक दिया गया है। अब ये तो आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको पता होगा कि इनमें से आपके लिए कौन सी पुस्तक फायदेमंद साबित होगी और आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिए। बाकी साथियों Indian Polity से संबंधित इससे पहले की हमारी जितनी भी क्लासें, अगर ये जो पीपीटी आप देख पा रहे हो इनका अगर पीडीएफ आपने अब तक डाउनलोड नहीं किया है या फिर रिवीजन के लिए आपको ये पीडीएफ नहीं मिली है तो साथियों उसके लिए आप क्या करेंगे, हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करें या WhatsApp Group को ज्वाइन करें ताकि आपको इस प्रकार की जो polity की पीडीएफ है वो मिल सके। आज साथियों हम Indian Polity का जो अगला अध्याय देखने वाले हैं वो है सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इण्डिया एक्ट। इससे पहले साथियों संवैधानिक विकास की पृष्ठभूमि और उसके बाद में यहाँ पर हम सत्रह सौ तिहत्तर का जो रेगुलेटिंग एक्ट है उसको हम पढ़ चुके हैं। आज हम पिट्स इण्डिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी को पढ़ेंगे और इससे संबंधित संपूर्ण जानकारी लेंगे ताकि साथियों आपका एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। तो चलिए साथियों सबसे पहले हम जानकारी लेते हैं सत्रह सौ चौरासी का जो पिट्स इण्डिया एक्ट है इससे संबंधित। अब साथियों सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इण्डिया एक्ट जब आया, इससे पहले सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आया और एक एक्ट ऑफ सेटलमेंट के नाम से भी बीच में एक एक्ट आया था, उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी देने वाला हूं ताकि आपका एग्जाम में कोई क्वेश्चन गलत ना हो। सत्रह सौ तिहत्तर के अंदर क्या हुआ साथियों, रेगुलेटिंग एक्ट आया और रेगुलेटिंग एक्ट में जो कमियां रह गई थी उन कमियों को दूर करने के लिए एक्ट ऑफ सेटलमेंट आया। कब? सत्रह सौ इक्यासी के अंदर। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे सत्रह सौ के अंदर क्या है, ब्रिटिश संसद ने पिट्स इण्डिया एक्ट पारित किया, जिसके कुछ महत्वपूर्ण जो प्रावधान है उन पर हम नजर डालेंगे। यानी जो महत्वपूर्ण प्रावधान है एग्जाम की दृष्टि से सिर्फ उन्हीं को हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। यहाँ पर साथियों सबसे पहले हम देखते हैं तो छह कमिश्नरों का एक नियंत्रण बोर्ड, जिसे बोर्ड ऑफ कंट्रोल कहते हैं, उसकी स्थापना की गई। उसके बाद में क्या होता है साथियों, सबसे पहले इनका जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनाया गया इसमें छह कमिश्नर थे। अब छह कमिश्नर की नियुक्ति कौन करेगा? अब भारत के अंदर साथियों जब भी आपने देखा होगा राष्ट्रपति बहुत सारे ऐसे पद है जिनकी नियुक्ति करते हैं और शपथ भी दिलाते हैं, तो इस तरीके की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो श्रृंखला में मिलेगी। लेकिन साथियों ये जो छह कमिश्नरों का एक नियंत्रण बोर्ड बनाया गया था, कौन से एक्ट के द्वारा बनाया गया था? पिट्स इण्डिया एक्ट के द्वारा। और पिट्स इण्डिया एक्ट कब आया था? अगर भारत में इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाए आपसे तो उम्मीद है साथियों आपका गलत नहीं होगा। तो इसके जो सदस्य थे उनकी नियुक्ति करने की जिम्मेदारी किसकी थी? ब्रिटिश सम्राट की जिम्मेदारी थी और उसके द्वारा ही इनकी नियुक्ति होती थी। उसके बाद में साथियों हम देख लेते हैं कि ये जो छह कमिश्नर थे कौन कौन से थे या फिर कौन कौन से व्यक्ति किस विभाग के थे जिनको छह कमिश्नर, जिसे हम नियंत्रण बोर्ड कहते हैं, उनकी यहाँ पर नियुक्ति की थी। तो उसमें सबसे पहले ब्रिटेन का वित्त मंत्री इसमें शामिल था, नंबर एक चीज। दूसरा कौन था साथियों, जो विदेश सचिव था ब्रिटेन का, उसको भी इन छह कमिश्नरों में शामिल किया। और सम्राट की जो एक सबसे महत्वपूर्ण जो एक काउंसिल थी जिसे हम प्रिवी काउंसिल कहते हैं, उनके सदस्यों में से चार सदस्य चुने गए थे। तो ये हो गए साथियों आपके चार और दो छह, यानी छह कमिश्नरों की नियुक्ति किसके द्वारा की गई थी? ब्रिटिश सम्राट के द्वारा की गई थी। तो यहाँ पर साथियों आपने देख लिया कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल के छह मेंबर थे और छह में से एक तो विदेश मंत्री था, किसका? ब्रिटेन का, और दूसरा कौन था? ये था साथियों विदेश सचिव, और चार अन्य सदस्य थे। तो ये साथियों इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी है। अब साथियों इसमें दूसरा एक और परिवर्तन किया जाता है, वो क्या है? भारत में जो गवर्नर जनरल की परिषद थी उस परिषद में जो सदस्यों की संख्या थी कितनी? चार थी। अब चार में से एक कम कर दिया यानी घटा दी संख्या, तो संख्या कितनी रह गई? तीन हो गई। अब अगर एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत में गवर्नर जनरल की परिषद में जो चार सदस्य थे उनकी संख्या कम करके कितनी की गई, तो तीन की गई, ये आपको याद रखना है। और कब की गई और कौन से अधिनियम या कौन से एक्ट के द्वारा की गई, तो वो भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे मद्रास तथा बम्बई के जो गवर्नर है उन गवर्नरों की सहायता के लिए तीन तीन सदस्यीय परिषदों का गठन किया गया। अब साथियों यहाँ पर भी आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। वो क्वेश्चन क्या बनेगा? वो क्वेश्चन बनेगा कि पिट्स इण्डिया एक्ट के तहत मद्रास और मुंबई के गवर्नरों की सहायता के लिए कितने सदस्य परिषद का गठन किया गया। अब यहाँ पर तीन तीन सदस्यों की है, लेकिन अगर आपको यहाँ पर कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पर साथियों जो सबसे पहले हमने देखे थे छह कमिश्नर, अब छह कमिश्नर आपको अगर याद रह गए तो आप भी सोचेंगे कि यहाँ पर ये जो सदस्य परिषद बनाई गई थी इसमें छह थे। ये चीज़ आपको कंफ्यूज करेगी, इसलिए साथियों आपको क्या करना है, हमारी ये जो पीपीटी है उसको अच्छे से रिवीजन करना है। तो उसके बाद में साथियों यहाँ पर तीन नंबर बिंदु को जब हम कवर करते हैं तो यहाँ पर आ जाता है भारत में कंपनी के द्वारा अधिकृत किए गए प्रदेशों को पहली बार नया नाम दिया गया। बहुत बड़ा परिवर्तन किया गया साथियों यहाँ पर इस एक्ट के द्वारा। अब नया नाम क्या दिया गया है यहाँ पर, पहली बार ब्रिटिश अधिकृत भारतीय प्रदेश ये नाम दिया गया। अब साथियों इससे पहले तो कोई परिवर्तन था नहीं, लेकिन ये एक बहुत ही बड़ा परिवर्तन ब्रिटिश जो लोग थे उन्होंने किया। यहाँ पर क्या किया, जो कंपनी के द्वारा अधिकृत या कंपनी का जिस क्षेत्र पे अधिकार था उन क्षेत्रों को पहली बार नाम बदल दिया गया उनका और ब्रिटिश अधिकृत भारतीय प्रदेश नाम दिया गया तथा भारत में कंपनी के कार्य और प्रशासन पर पूर्ण नियंत्रण का अधिकार ब्रिटिश सरकार को दे दिया गया। अब साथियों कंपनी भारत में कब आई थी ये आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि मैंने इससे पहले वाले वीडियो में अच्छे से समझाया आपको कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई, स्थापना कहाँ हुई थी और भारत में कब आई, तो ये पूरी जानकारी मैं दे चुका हूँ। इसलिए आपको अब कंपनी भारत में कब आई थी वो जानकारी देनी है, नंबर एक चीज़, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ पर साथियों क्या है, कंपनी से अधिकार छीन लिए जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको पता है 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट किस लिए आया था, वो भी मैंने उसमें अच्छे से कवर किया गया था कि जो ब्रिटिश कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी, वो घाटे में जा रही थी और घाटे में जाने का कारण क्या था वो साथियों उस वीडियो में आप देखिए तब पता चलेगा। तो यहाँ पर क्या होता है साथियों, जो प्रशासन पर पूर्ण नियंत्रण का अधिकार किसको दिया जाता है, ब्रिटिश सरकार को दे दिया जाता है। यहाँ पर कंपनी के अधिकारों में कमी कर दी गई, यानी कटौती की गई, कंपनी के अधिकारों को छीन लिया गया धीरे धीरे ब्रिटिश सरकार के द्वारा। तो वही जानकारी साथियों आपसे एग्जाम में अगर पूछा जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए।
भारत में नियुक्त अंग्रेज अधिकारियों पर मुकदमा चलाने के लिए इंग्लैंड में एक कोर्ट की स्थापना की गई। अब साथियों यहाँ पर आप देखिए कि भारत में जो अंग्रेज अधिकारी थे उन अधिकारियों पर अगर मुकदमा चलाना है तो उसके लिए अलग से इंग्लैंड में क्या किया, एक कोर्ट की स्थापना की गई। क्यों की गई साथियों? क्योंकि उस समय जो अंग्रेज अधिकारी थे वो भ्रष्ट हो चुके थे। उन भ्रष्टाचारियों पर क्या है, नियंत्रण करने के लिए वहां पर अलग से कोर्ट की स्थापना की गई। लेकिन भारत में आज भी साथियों जो भ्रष्टाचारी लोग हैं वो कैसे खुले सांड की तरह घूमते हैं, उन पर नकेल कसने के लिए कुछ नहीं किया गया। आपको पता होगा साथियों, ये नीरव मोदी है, विजय माल्या वगैरह है, कितना धन लूट करके विदेश में जाके आराम से बैठे हैं, ऐशो आराम की जिंदगी जी रहे हैं। और वो पैसा किसका है? वो पैसा आप सभी का है, क्योंकि हम जितने भी लोग हैं इन सभी का कुछ न कुछ महत्व रहता है उसमें। और प्रभावित, अगर देश की अर्थव्यवस्था प्रभावित हो रही है, इसका मतलब है देश का आम आदमी जो भी है वो सभी प्रभावित होते हैं इस तरह की घटनाओं से। तो यहाँ पर तो साथियों इंग्लैंड ने क्या किया, बहुत अच्छा काम किया कि जो भ्रष्टाचारी अधिकारी है उन पर मुकदमा चलाने के लिए कोर्ट की स्थापना कर दी गई है। कंपनी के वाणिज्यिक एवं राजनीतिक कार्यों को अलग-अलग कर दिया गया। अब साथियों कंपनी के जो कार्य थे उन दोनों कार्यों को अलग कर दिया गया है, यानी व्यापार के कार्य वो अलग होंगे और जो राजनीतिक कार्य हैं जिसमें नीतियाँ, नियम बनाना, कानून बनाना या फिर किसी भी प्रकार का टैक्स में अगर बढ़ोतरी करनी है, कुछ भी करना है, तो उन कार्यों को अलग-अलग यहाँ पर बांट दिया गया है। यानी शक्ति का जो केंद्रीकरण था उसको विकेंद्रीकरण की तरफ यहाँ पर अग्रसर हो रहा है। तो ये जानकारी साथियों आपके लिए थी और आशा करता हूँ साथियों आज का जो वीडियो है वो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है साथियों, आप समय निकाल कर एक कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा, नंबर एक बात। दूसरी बात साथियों, रिवीजन के लिए जिसको भी पीडीएफ अब तक नहीं मिला है वो कमेंट जरूर करें और हमारे Telegram Channel और WhatsApp Group को ज्वाइन करें। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में नई उम्मीद और नए जोश के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।